दोस्तों Samsung अपनी वापस जे सीरीज़ को शुरू करने वाला है और जो फ़ोन लॉन्च होने वाला है उसका नाम है Samsung Galaxy J15 Prime। इसमें आपको मिलता है Snapdragon 7 Gen 2 का चिपसेट, साथ ही में 108 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा। फ़ोन जो है वो फुल्ली 5G रहेगा, साथ ही में एमोलेड 2 के डिस्प्ले मिलेगी। तो यहाँ पर आप OTT platform पर समय बिता सकते हैं और पूरी इन्फॉर्मेशन जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। सबसे पहले बात करते हैं कैमरास की। तो बैक साइड पर 108 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है। जो मेन लेंस है वो 108 मेगापिक्सल का है। बाकी अल्ट्रा शॉर्ट और माइक्रो के लिए अलग अलग कैमरा प्रोवाइड किए गए हैं। बाकी इस फ़ोन से आप OS में 4K recording कर पाएंगे, तो इसमें आपको जो कैमरे की जो डिटेल है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। सुपर अल्ट्रा वाइड वीडियो भी कैप्चर कर पाएंगे, जो सिनेमेटिक सीन निकालने के लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगी। साथ ही में dual mode recording, AI colour portrait video, magic zoom, panorama, HDR और Samsung के जो खास फीचर है वो सारे यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। और इसमें आपको AI feature भी देखने को मिल जाएंगे। फ्रंट कैमरा आपको 25 मेगापिक्सल का मिलेगा। इससे आप face beauty in portrait shot ले सकते हैं। दोस्तों Samsung ने इस बार एक्सिनोस का प्रोसेसर यूज़ नहीं किया है, इस बार यूज़ किया है Snapdragon 7 Gen 2 का चिपसेट, जो कि एक वेल ऑप्टिमाइज चिपसेट है। यहाँ पर आप वीडियो एडिटिंग के साथ साथ गेमिंग भी अच्छे से कर पाओगे। एक फ्लैगशिप किलर चिपसेट है। यहाँ पर आप हाई ग्राफिक्स में जो गेमिंग है वो अच्छे से कर पाओगे। फ़ोन में आपको लिक्विड कूलिंग का सपोर्ट भी मिल सकता है या हो सकता नहीं मिले, तो मैं आपको दोनों चीज़ बता दिया हूँ। इसमें आपको दोस्तों फोर जी बी रैम और एट जी बी का ऑप्शन मिल जाएगा, साथ ही में सिक्स जी बी का वेरिएंट भी मिल जाएगा और एट जी बी आप वर्चुअली बढ़ा सकते हो। साथ ही में U F S two point two का स्टोरेज रहेगा, तो इस फ़ोन की रीड स्पीड और पावर कंजप्शन की कैपेबिलिटी काफ़ी अच्छी रहेगी। एंड्रॉयड 15 पर यह काम करता है। साथ ही में Samsung का जो यू आई होगा वो लेटेस्ट होगा। सेवन ईयर के मेजर अपडेट मिल जाएंगे और फाइव ईयर की सिक्योरिटी अपडेट मिल जाएंगे। Samsung Galaxy J15 Prime की जो डिस्प्ले है वो काफ़ी आई कैची है। इसका जो साइज़ है वो 6.3 इंच का है, जो कि एमोलेड है, टू के डिस्प्ले है, 16 मिलियन कलर का ऑप्शन मिलता है, 900 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है, H D R ten plus को सर्टिफाइड है। अगर आप यहाँ पर कंटेंट वॉचिंग करते हो तो यूट्यूब पर आप फोर के वीडियो देख पाएंगे, साथ ही में यूट्यूब के साथ साथ नेटफ्लिक्स, अमेजन प्राइम भी आप अच्छे से देख पाएंगे। और दोस्तों यहाँ पर आपको ज़्यादा समय बिताने के लिए फ़ोन में बड़ी सी बैटरी मिलती है और उसको फास्ट चार्ज करने के लिए 44 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। यहाँ पर आपको दोस्तों पावर बटन के ऊपर ही वॉल्यूम बटन के ऑप्शन मिल जाते हैं। साथ ही में नीचे की तरफ स्पीकर, टाइप सी पोर्ट, माइक का सपोर्ट रहेगा। इसमें आपको डुअल स्टोरेज स्पीकर का सपोर्ट रहेगा। फ़ोन जो है वो एन एफ सी को सपोर्ट करेगा। इसमें आपको दोस्तों इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट मिलता है, फेस अनलॉक की सुविधा रहेगी, मैंने जैसा आपको बताया है। इसमें आपको दोस्तों हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है, यानी फ़ोन में एक सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हो और दो सौ छप्पन जी बी तक स्टोरेज बढ़ा सकते हो। ये फ़ोन कम्प्लीटली फाइव जी रहेगा और एन एफ सी को सपोर्ट करेगा, मैंने आपको बता दिया है।
बात करते हैं प्राइसिंग की, तो 20 से पच्चीस हज़ार रुपये इसका प्राइस होगा। तो 20 से पच्चीस हज़ार रुपये में क्या क्या मिल रहा है? एमोलेड टू के डिस्प्ले मिल रही है वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश के साथ। इससे आप दोस्तों फोर के वीडियो देख पाएंगे, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट होगा और 108 मेगापिक्सल का वॉइस वाला कैमरा होगा। इसमें आप फोर के वीडियो दोस्तों रिकॉर्ड कर सकते हैं एंड ये ए आई फीचर मिलेंगे, एडवांस टेक्नोलॉजी मिलेगी Samsung में। Samsung में आपको बड़ी सी बैटरी मिलती है सिक्स थाउजेंड एम एच की और फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट रहेगा। चिपसेट यहाँ पर आपको Snapdragon 7 Gen 2 का मिलेगा, जिसका अंतुतु स्कोर गीक बेंच पर हाई स्कोर करता है। और दोस्तों ये वीडियो कॉन्सेप्ट एंड प्रेडिक्शन पर बेस्ड है। आपको वीडियो कैसी लगी, जो जानकारी है वो इंटरनेट से ली गई है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगने पर लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।